JSSC से जुड़ा एक ताजा अपडेट यह सामने आ रहा है कि विद्यार्थियों को यानी JSSC अभ्यर्थियों को एक अंतिम मौका दिया गया है, यानी गड़बड़ी की प्रामाणिकता का शपथ पत्र देने को लेकर के अंतिम मौका। देखिए क्या है मामला। सीजीएल 2023 में गड़बड़ी से संबंधित सबूतों को प्रामाणिकता संबंधित शपथ पत्र व सीडी की फ्रेश कॉपी पेश करने को लेकर शिकायतकर्ताओं को अंतिम अवसर दिया गया है। JSSC ने 7 अक्टूबर को दोपहर 3 बजे आयोग को समर्पित साक्ष्यों की है ना सत्यता व प्रामाणिकता संबंधित शपथ पत्र के साथ उपस्थित होने का निर्देश दिया है। आयोग के सचिव सुधीर कुमार गुप्ता द्वारा शिकायतकर्ता कुणाल प्रताप सिंह, प्रकाश कुमार और विनय कुमार को पत्र लिखा गया है। उन्होंने कहा है कि कई बार अवसर दिया गया, लेकिन आपके द्वारा समर्पित परिवाद, पेन ड्राइव व सीडी का की सत्यता व प्रामाणिकता संबंधित शपथ पत्र पेश नहीं किया गया। दोबारा सीडी दी गई, लेकिन वह भी स्पष्ट नहीं था। सीडी दोबारा दिया गया था, लेकिन अब JSSC सचिव का कहना है कि वह अभी सीडी स्पष्ट नहीं था। इसके बाद कोई मौका नहीं मिलेगा। यानी JSSC सचिव अब सीधा नकार रहे हैं कि अंतिम मौका है सात तारीख को, इसके बाद आपको कोई मौका नहीं मिलेगा। सचिव श्री गुप्ता ने कहा कि सात अक्टूबर को दोपहर तीन बजे तक मांगी गई जानकारी व आपके द्वारा समर्पित सबूत जैसे पेन ड्राइव में सुरक्षित है ना रक्षित विभिन्न फोटो व वीडियो की सत्यता और प्रामाणिकता का शपथ पत्र पेश करने के लिए अंतिम अवसर होगा। इसके बाद कोई समय नहीं दिया जाएगा, यानी यह लास्ट मौका है। निर्धारित तिथि व समय पर उपस्थित नहीं होने पर जांच समिति द्वारा उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर सीजीएल परीक्षा के संबंध में निर्णय ले लिया जाएगा। अगर नहीं पहुंच पाता है सारा चीज सात तारीख को, है ना, नहीं दिया जाता है JSSC को, तो जो उसके पास अभी तक साक्ष्य है उसी पर निर्णय लिया जाएगा। उधर परिवाद के आलोक में आयोग की तीन सदस्यीय समिति द्वारा मामले की जांच की जा रही है। देखिए आगे, अलवर टेक्का चौक पर सीएम व JSSC अध्यक्ष का पुतला फूका गया। जे सीजीएल परीक्षा रद्द करने की मांग अभ्यर्थियों ने निकाला मसाल जुलूस। सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता सीजीएल 2023 रद्द करने की मांग को लेकर शनिवार को अभ्यर्थियों ने राज्य के सभी जिला मुख्यालय के समक्ष प्रदर्शन किया। इस मौके पर मसाल जुलूस निकाला गया तथा सीएम और JSSC अध्यक्ष का पुतला दहन किया गया। तीन दिवसीय चरणबद्ध आंदोलन के तहत रांची में जयपाल सिंह स्टेडियम से अभ्यर्थियों ने मसाल जुलूस निकाला। यह जुलूस कचहरी रोड और शहीद चौक होते हुए अलवर टेक्का चौक पहुंचा। अभ्यर्थियों ने नारेबाजी करते हुए अलवर टेक्का चौक पर सीएम और JSSC अध्यक्ष का पुतला दहन किया। आज सोशल मीडिया पर विरोध अभियान है, है ना। jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन की ओर से निकाले गए मसाल जुलूस का नेतृत्व देवेंद्र नाथ महतो कर रहे थे। चरणबद्ध आंदोलन के पहले दिन मसाल जुलूस निकालकर अभ्यर्थियों ने अपना विरोध दर्ज किया। आंदोलन ने आंदोलन को जारी रखते हुए 6 अक्टूबर रविवार को अभ्यर्थियों द्वारा एक्स ट्विटर पर अभियान कैंसिल jssc cgl चलाया जाएगा। तो इसमें आप लोग जोर शोर से भाग लीजिए, है ना। सात अक्टूबर को हजारों छात्रों के हस्ताक्षर व एडमिट कार्ड के साथ सीडी के डीसी के माध्यम से राज्यपाल, मुख्यमंत्री और अध्यक्ष JSSC के नाम ज्ञापन सौंपा जाएगा। परीक्षा हर हाल में रद्द हो। अलवर टेक्का चौक पर प्रदर्शन के दौरान छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो ने कहा कि 21 और 22 सितंबर को सीजीएल परीक्षा ली गई थी। आठ सौ तेईस केंद्रों पर परीक्षा हुई थी, जिसमें परीक्षा से पूर्व ही पेपर लीक कर दिया गया था तथा बहत्तर प्रश्न रिपीट किए गए थे। परीक्षा हर हाल में रद्द होनी चाहिए। मौके पर सीजीएल आंदोलन संयोजक देवेंद्र नाथ महतो, मनोज यादव, कुणाल प्रताप सिंह, विशाल पाल, योगेंद्र चंद्र भारती, चंदन कुमार सहित बड़ी संख्या में अभ्यर्थी और अभिभावक सक्रिय रहे। देखिए, इन JSSC सचिव को लग रहा है कि अभी तक उनको सीडी चाहिए। अरे सबसे बड़ा तो यहाँ फैक्टर है कि आपने सवाल को रिपीट किया है और उसी हिसाब से आप सेटिंग कर रखे होंगे एग्जाम में, तब तो इस तरह का धांधली हुआ है ना। अगर कहीं से भी थोड़ा बहुत बड़ा भी फोटो का फुटेज आ रहा है, है ना, तो उसका कारण ही बहत्तर बहत्तर प्रश्न रिपीट करना यह मामूली बात थोड़ी है, है ना। और उसके बाद भी देखिए विद्यार्थी को कहते हैं सचिव साहब की अंतिम मौका दिया गया, इसके बाद कोई मौका नहीं दिया जाएगा, है ना। इसी प्रकार का आगे जो भी अपडेट होगा जैसे सीजीएल को लेकर के आगे हम आपको प्रोवाइड करते रहेंगे।